हाव रूफिक्स सैमसंग गैलेक्सी एज एडवांस आटो रोटेट नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का तेकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे अपने डिवाइस म सॉल्फ किसी कर सकते हैं अगर दोस्तों आटो रोटेट यहाँ पर काम नहीं कर रहा है मान लिजिए दोस्तों आप यहाँ पर आपकी डिवाइस में तो आप दोस्तों इस वीडियो को आन तक जरू देखेगा मैं आपको इस ते बाइस ते इसका सॉलूशन बताऊंगा उसके बाद जाके दोस्तों आपका जो यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा है फिक्स हो जाएगा ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें और अगर आप उन आपने डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कीजिए एंडेंट अपना सेटिंग को दुबारा से इनेबल करके देखिए ठीक है इनेबल करके देखिए अगर आपका ओतो रोटेट काम कर जाते हैं तो ठीक है अगर रिस्टार्ट करने के बाद भी दोस्तों अगर सेम प्रॉ के बाद दोस्तो जितने भी आपकी अप्लिकेशन्स ओन हैं उनको आप क्लोस किजिए क्योंकि कभी कबर क्या होते हैं हमारे डिवाइस में जो जायरो होते हैं वो लोग हो जाते हैं ठीक है तो उसके वज़े से दोस्तो यहां पर प्रॉब्लम आते हैं तो आप अपने टब किजिए क्लोस करने के बाद दोस्तों दुबारा से रिचेक करके देखें कि आपका प्रॉब्लम सौफट हो आय क्या तो ठीक है अगर उसके बाद भी दौस्तों प्रॉब्लम आ रहा है तो आप जाये दोस्तों अपने मुबाईल के सेटिंग पर इसक्रॉल डाउन करते स्क्रीन लोग पे उसको एट करने के बाद सारे सेटिंग रिसेट हो जाएगा तो अभी दोस्तों आपको क्या करना है ऑन कीजिए अपना पोट्रेट मोड को यानि कि आटो रोटेट ऑन करने के बाद दोस्तों दुबारा से चेक करके देखें सौल्फ हो जागा आपका प्रॉ करेंगे तो इस तरह के से दोस्तों आप ऑटो रोटेट के प्रॉब्लम को यहां पर फिक्स कर सकते हैं उमीद करते दोस्तों वीडियो आपको पसंद होगा टेंक्स पूर आचिंग